लोगों ने Minecraft के अंदर working plane में आने की कोशिश तो की है लेकिन वो सारे के सारे बहुत जादा छोटे plane थे इसलिए आज मैं बनाने वाला हूं Minecraft का सबसे बड़ा working plane जो की actually में fly कर पाएगा साथ ही मैं इस के अंदर मैं बनाने वाला हूं काफी बड़ा storage system जिसके अंदर हम काफी सारा food रख पाएंगे साथ ही मैं इसी plane के अंदर बनाने वाला हूं farm and even entertainment system ताकि हम millions and million block travel कर पाएं बिना रुके तो क्या मैं इस वाले task को complete कर पाऊंगा let's find out let's go सबसे बेले चलते कुछ dirt block उपर and then start करते है अपने plane का structure बनाना and इसी के साथ finally हमने अपने plane का design ready कर लिया है and अपना plane अभी कुछ ऐसा दिख रहा है let's go guys अभी अपने design तो ready हो चुक है लेकिन अभी मैं सूच रहा हूं इस plane को अभी मैं 3D के अंदर convert करने वाला हूं ताकि इसका हम framework पूरा पूरा complete कर पाएं तो उसके लिए मेरे को ना पहले हैं आप एक चोटा सा structure ready करना होगा कुछ ऐसा all right guys खेर finally अभी मैंने अपने plane को एक 3D structure दे दिया है अभी ये कुछ इस type का दिख रहा है अब बस मुझे इसको ना पूरा पूरा concrete से cover करना है थोड़ा सा इसके उपर design बनाना है then हम काम करेंगे अपना piston वगरा का जिसके मदे से अपना plane ना हवा के उपर उड़ पाएगा तो इस पूरे पूरे plane को मैं ढखने वाला हूँ quards के blocks से क्योंकि ये काफी जादा बढ़िया दिखती है तो जब तक मैं अपने plane की walls को cover कर रहा हूँ मुझे पता कि आप लोग ये सोच रहूंगे कि मैं इस वाले plane को working कैसे बनाऊंगा तो देखो उसके लिए मेरे पास एक plan है मैं ना इस सारे के सारे plane के चारो तरफ pistons लगा दूँगा then उन सभी को connect कर दूँगा और finally अपना plane उड़ने लग जाएगा अब सुनने में जितना easy लग रहा है ये actual में उतना easy है नहीं इसके लिए literally मुझे बहुत जादा महनत करनी पड़ेगी anyways जल्दी जल्दी मैं अपने plane की walls को complete करता हूँ then इसके interior के उपर काम करती है और interior complete करने के बाद finally हम अपने main काम के उपर लगेंगे जिसमें हम इस पूरे पूरे plane को working बना देंगे okay तो अभी खैर मैंने अपने plane का 3D structure ready कर लिया था अभी मेरे को बनानी थी इसकी windows तो windows बनाने के लिए मैं यूज़ करने वाला हूँ काफी सारी slabs okay wait guys ये तो बहुत जादा बेकार लग रहा है and there we go finally मैंने यहाँ पे अपने plane की windows ready कर लिया है and अभी अपना plane काफी दा बढ़िया लग रहा है तो मुझे इसको थोड़ा 3D structure देना है तो जैसे का आपको पता होगा कि जो plane के wings होती है वो सीधे नहीं होते वो थोड़ा tilted होती है अभी जल्दी से मैं इस वाले wing को complete करता हूँ there we go finally guys हमने यह वाला wing भी complete कर लिया है और अभी finally बारी आज चुकी है अपने plane को अंदर से decorate करने की तो मैं आपको एक बार ना चल के दिखाता हूँ कि अपना plane इस टाइम पे कैसा दिख रहा है okay guys अभी अपना plane ना कुछ इस टाइप का दिख रहा है मैंने नीचे से भी अपने plane को complete नहीं किया क्योंकि नीचे मैं कई सारी और चीज़े लगाने वाला हूँ तो इसलिए भी मैंने उसको खुला ही छोड़ा है के पंक्रेइब के बनाने की तो जल्दी चल्दी पहले तो मैंने हेहांपे रखेँ यह की मदल याल と आहिं प्रोपेलर देता हूं और और भी अपना plane कौफी जयादा बढ़िया लग रहा है मैं इसको साइड से भी ढग देता हूँ खैर पंकेस के काफी जाद छोटे हैं और प्लीन काफी जाद बढ़ा है ओके अपना प्लीन का प्रोपेलर अब कुछ ऐसा दिख रहा है जो कि लिटरली बहुत जादा अमीजिंग है अलब एक बार चेक आउट करो यार काफी जादा बढ़िया लग रहा है और फ्रंट से अपना प्लेन अभी कुछ इस टाइप का लग रहा है मेरे को ठीक ऐसा ही प्रोपेलर अभी इस साइड भी बनाना है तो लेट्स को जल्दी से भी मैं बनाता हूँ ओके गाईस फाइनली अपना इस वाले साइड का प्रोपेलर मैंने कंप्लीट कर दिया है एंड इसी के साथ हमने यहाँ पे ट्रैप डोर भी लगा दिया है एंड यह रहा अपना प्रोपेलर Finally guys CC के साथ हमारे दोनों के दोनों प्रोपेलर रेडी हो चुकी है साथ ही में अपना प्लेन अभी पूरक पुरा रेडी हो चुका है खैर मैंने इसके इंटीर के ओपर अभी कोई भी काम नहीं किया है बटां दूर से देखने में काफी जादा बड़ी अलग रहा है खैर एक बार आप साइड से चेक करो इसका हर एक चीज़ काफी जादा परफेक्ट है खैर यह उतना जादा परफेक्ट एरो प्लेन तो नहीं है बटां एक बार चेक आउट करो यार दूर से देखने में यह कितना जादा बड़ी अलग रहा है और कुछ ही देर के बाद यह एक्चिल वें फ्लाइ करने वाला है अभी खैर अपने बाकी काम के ओपर ध्यान देते हैं अभी मेरे को ना अपने प्लेनिंग अंदर काफी सारे एनिमल्स को रखना है साथ भी मेरे को इसके अंदर बनाना एक फार्म और साथ में काफी तगड़ा स्टोरेज सिस्टम तो स्टोरेज सिस्टम मनाने के लिए मैं यूज करने वाला हूँ काफी सारे लामाज, होर्स और डॉंकिस को क्योंकि डिरेक्ली हम चेस्ट इसके अंदर नहीं रख सकते हैं अगर हमने चेस्ट यहां पर रखी तो अपना जब प्लेन चलेगा ना आगे तो उसके चलते हो सकता है कि कोई ग्लिच हो जाए और मैं नहीं चाहता है कि मेरा पूरा पूरा प्लेन खराब हो जाए तो इसलिए मैं ना होर्सेस के उपर ना काफी जारी चेस्ट लगा दूँगा और इसको अपने ना इस वाले प्लेन के अंदर ट्रांसपोर्ट कर दूँगा तो होर्सेस को तो कोई फरक पढ़ता नहीं है चाहे ब्लॉक ही ले डूले तब भी अपना प्लेन ना आगे पीछे हो पाएगा क्योंकि मानलो अगर हमने पीछे मशीन लगा दी वागे धक्का मार रिया प्लेन को उससे ये सारे इक सारे ब्लॉक ना इदर दर बिखर जाएंगे तो उसके लिए मेरे को ना इन सभी को चिपकाना होगा एक साथ जिसके लिए मैं यूज करने वाला हूँ स्लाइम ब्लॉक तो हाँ ये काफी जादा मेहनत का काम होने वाला है तो उसके लिए मेरे को साथ हमें काफी सारे स्लाइम ब्लॉक भी चाहिए होगे काफी सारे पिस्टन चाहिए होगी पर रूम के अंदर मैं बनाने वाला हूँ एक काफी बड़िया गेमिंग सिस्टम जिसके अंदर हम काफी सारी चीज़े बना पाएंगे जिस्टे स्वेमिंग पूल साथ में एक बास्केट बॉल का ग्राउंड अब ग्राउंड तो नहीं बन पाएगा लेकिन हम बास्केट को लेके आना होगा साथ में को लामा मिल पाएंगे छी यरे इसके बढ़ी टेम करूंत भा तो नहीं लिए थया मैंने आपने एक सान्विकर वोगा अब ये टेम हो गया शायद से हो गया क्या जल्द से मैंने इसके पर अपनी चेश्ट लगाता हूं वेट अब ये टेम नहीं हो यार कितना टाइम लगेगा ओके गाइस फाइनली अपना ये वाला जो डॉंकिया रहो टेम हो चुका है मैं इसको पर लेके चलता हूं अपने प्लेनिक अंदर लेके आठ चुका हूं इसको भी ये चोड़ देती हैं और अभी हम दुबार से नीचे चलती हैं पर अभी घर्मिर को ऐसे करके कई सारे अनिमल्स को उपर लेके आना होगा ये कितना खराब काम है इतनी मेहनत करनी बढ़ती है एनिवेस गाइस इतनी सारी म सकता है और ये कहां चला गया अरे भाई मेर साथ आना तू कहां जा रहा बार बार इदर आ इदर अभी आजा वे क्या जीव चीज़ा है चला जा भाई तरो अपने साथ मैं एरो प्लेनिक अंदर लेके जाओंगा आस तो पूरी दुनिया गूंके आएंगे हम दोनों ओके ग रील कार्ट को ना हम काफी बड़ेतरी किसी यहां पर लगा सकती है तो एक सेकेंड फेहले तो मैं इसके वपर रखनी पटीगी अपनी एक चेस्ट को यहां पे रखो और इसको ऐसे रखो फाइनल अमनी एक चेस्ट दूसरी चेस्ट और अभी साथ ही में बहट बी बोट भी अपने काफी जादा काम आती है ओके गाइस अपने थ्री में से एक रूम तो मैंने पूरा पूरा कम्पलीट कर दी है और यहां मैंने रखिया थोड़ी माइन काट बेद चेस जिसके अंदर हम काफी सारा समान रख सकती है खेर अपना एक रूम रेडी हो चुक है नेक्स रूम के अंदरे मैं बनाने वालों है काफी बड़ा फार्म ताकि हम मिलियन सान मिलियन ब्लॉक ट्रेवल कर पाएं बेना किसी खाने की कमी के तो जल्दी जल्दी यहां पे मैं काफी सारी डर्ट लगा देता हूँ चल्दी चल्दी मैं इस पूरे पूरे फार्म को यहां पे हो कर देता हूँ देन इसके उपर मैं यहां पे लगा दूँगा वीट और यहां पर मैंने थोड़ा सा पानी भी डाल दिया है ताकि अच्छे से अपनी खेती हो पाए लेट्स को चलो गाईस यहां पे मैंने पूरे पूरे एरिया को हो कर दिया है चल्दी चल्दी अभी मैंने यहां पे लगाना स्टार्ट करते हैं काफ़ी सारी वीड अभी खेर यह सारक सारा काम तो बहुत जादा एसी है लेकिन अभी कुछी तेर के बाद हम अपने इस पूरे पूरे एरो प्लेन का में काम करेंगे जिसके अदर हमें बनाना होगा इस पूरे पूरे एरो प्लेन का में एंजन जिसकी मन से पूरे पूरे प्लेन आगे की तरह बढ़ पाएगा जो कि सबसे ज़्यादा मुश्किल काम होने वाला है और लिटरली अभी तक वो हमने शुरू भी नहीं किया है उसके लिए हमें काफी सारे पिस्टन, हनी ब्लॉक और स्लाइम चाहिए होंगे और वो वाला सारक सारे स्टेप्स में एक एक करके आप सभी को दिखाऊंगा और उससे पहले अभी अपना फार्म का काम भी कंपलीट हो चुका यानि कि अपने तीन में से दूर रोम हमने कंपलीट कर दिया है जैसके मैं आपको कहा था कि हमें तीन रोम बनाने है एक के अंदर हम अपने लिए गेमिंग रोम बनाएंगे और अभी खैर फाइनली बारी आ चुकी है अपने गेमिंग रोम को बनाने की तो लेट्स को तो चलो गाईस अभी खैर सबसे पहले गेम हमें बनानी है बास्केट बॉल तो जल्दी जल्दी यहाँ पर मैं कुछ स्टैंड उपर लेता हूं अपने इस फैन्स को और यहाँ पर लगाते हैं एक साइन बॉर्ड और इसी के साइड पे मुझे एक साइन बॉर्ड लगाना पड़ेगा हुके और ठीक इसके साइड बे मैं जल्दी सी यहाँ पर рьक सा इंव लगा देता हूं लाट्स को फाइनली गाइस अपने यहाँ पे एक बास्केट बॉल का नेट तो रेडी हो चुक है मैंने इसको यहाँ पे अटैच कर देता हूँ इसके साथ एक सेकिंड ओके फाइनली अटैच तो होई गया है अब अच्छा लग रहा है लेट्स को और इसके साथ फाइनली अभी हमने यहाँ पे बास्केट बॉल भी खेल सकते हैं तो चलो यार मैंने आपको जल्दी से यहाँ बास्केट बॉल खेल के दिखाता हूँ तो यह रही अपनी स्नोकी बॉल जिसको हम बास्केट बॉल की तरह यूज़ करने वाले है एंड लेट्स को वेट यह कुछ जादे थीरे गिर गया फाइनली गाइस यहाँ पे अपना गोल हो चुक है गोल नहीं सोरी बास्केट हो चुकी है एंड एक और बास्केट करते हैं लेट्स को एक और करते होके यह नियू ही सही मयार अपना यह gaming room काफी जादा बड़ी है अभी हमें second game बनानी है यहाँ पे हमें बनाना है एक काफी बड़ा swimming pool ओके guys अभी खेर मैंने swimming pool की बजाए नहीं यहाँ पे एक और game बना दी है जो कि बहुत जादा बड़ी है यहाँ पर बना कि हमें तैर ना धोड़ी है तो यहाँ पर मैंने काफी बड़े से गेंग बनाई है जिसके अंदर मैं नहीं यहाँ पर जैसे यह सनो की बॉल फैंकूंगा वैसे इपनी सनो की बॉल ना आगे की तरफ खिसकती जाएगी और यह ना उस वाले ना हमें गोल के अंदर पहुचानी है फाइनली गाईस अपना पहला गोल हो चुक है मैं दूसरी बॉल हाँ मारता हूँ वेट यह नहीं हुआ एक और मार के देखते हैं लेट्स को ओके नहीं हुआ नहीं हुआ ओके फाइनली गाईस यहाँ पे अपने दो गोल हो चुके हैं और दो बाल बाहर थी जल्द से मैं इसको कलेक्ट करता हूँ एक और बार मैं आपको इसको खेल के दिखाता हूँ जैसे हमने आपे फैका वैसे अपनी जो बाल है ना वहाँ पे चाके रुक गई लेट्स को इसी तरीके से इस वाली गेम को हम खेल सकते हैं और फाइनली इसके साथ हमने तीनों की तीनों रूम को डेकोरेट कर लिया है और अभी अपना प्लेन रेडी है मिलियंस और मिलियंस किलोमेटर ट्रैवल करने के लिए और अभी खायर फाइनली जल्दी से ना अपने एंजिन के वर काम करते हैं जो कि अपने प्लेन का मेंन चीज लगाएंगे बड़ जो भी कहो मलब एक प्लेयर मालो चल रहा है और वो जैसे वह उपर देखे उसको इतना बड़ा एक प्लेन उड़ता हो दिखे और यह कितनी जादा एपिक फील है क्या ही लग रहा है अपना प्लेन एनीवे चल्दी से भी उपर चलती है और भाई मेरे को स थोड़ा और हैं चाहिए होगा इतने से हनी से तो काम नहीं होगा है वैसे उतना भी मुश्किल होता मिलना चाफ़ी इजली मिल जाता है जाथ होगी साथ मेरे पास नहीं हां पर अपनी काफी सारे स्लायम क्लेक्ट हो चुकी है जालो गाइस इस टायम पे पास काफी सारे समान मेंने क्लेक्ट कर लिया जितने इम रेको चाहिए था वो सारी पास आ चुकी है अब बहुत सारे लोग यह सोच रही है कि मेरे पास इतनी सारी समान कहां से आ रहा है तो अगर आप सोच रहे हैं कि मैं क्रेटिम मोड यूज कर रहा हूं तो आप बिल्कुल गलत नहीं हो क्योंकि ओविसली यार इतना बड़ा प्रोजेक्ट है अब इसके अंदर थोड़ा मोड़ा क्रेटिम मोड तो यूज करना ही बढ़ेगा ना अब देखो यार जो प्लेन है वो मैं खुद से बना रहा हूं ठीक है वो पूरे पूरा रिजाइन मेरा खुद का है वर्ट अगर मैं सारक सारा समान क्लेक्ट करने जाओंगा एक्चुली में तो भाई मेरे को ना 10-15 दिन लग जाएंगी छोटा सा प्लेन ब बढ़ पाएगा तो अभी है अपने प्लेन की ये वाली टेल ना इसको मेरे को भी मूव कराना है तो इसके लिए मेरे को भी यहां पे मशीनरी सैट अप करनी होगी तो लेट्स को सबस्पे पहले तो यहां पर चारो तरफ लगा देते हैं स्लाइम हमें इस वाले एरो प्लेन बनाना वर्किंग एरो प्लेन इन माइनक्राफ्ट बढ़ा अगर चैलेंज लिया है तो इसको हम कंप्लीट भी करेंगे और एक्चले में यह वाला प्लेन उड़ाएंगे भी ओके गाइस अभी तक मैंने यहां पर दो तीन मशीने तो बना दी हैं एक जो अपने विंग को आग बढ़ेगा और कौफी जादा बढ़िया लगेगा एनिवेज अभी घर चल्दी से ना अपने इस वाले प्लेन के अंदर मशीने लगाने स्टार्ट करती हैं तो चलो गाइस खैर फाइनली मैंने पूरे पूरे प्लेन के अंदर जितना भी समान था वो सारा का सारा लगा दि इसके साइड पे वाला फार्मिंग जोन और ठीक वहां पे अपना स्टोरेज रूम तो यह सारी चीज तो मैंने आपको पहले भी दिखाई थी लेकिन जो चीज मैंने आपको पहले नहीं दिखाई थी वह था इसका एंजन जो कि फाइनली मैंने कंप्लीट कर लिया है ओके लेट्स को गाईस यह रहा इस वाले पूरे पूरे ऐरो प्लेन का एंजन और यह लिटरली बहुत ज़ादा कॉम्पलेक्स था मतलब मेरे को बनाने में इसको नब बहुत ज़ादा टाइम लगा कि अर अंदर भी काफ़ सारी मशीन हैं जो कि मैं आपको नहीं दिखा सकता हूँ क्योंकि वो सारी इक सारी अंदर पैक है तो अगर मैं आपको दिखाऊंगा तो मेरा पूरा पूरा एरो प्ले नी खराब हो जाएगा तो अभी के लिए आप इतना देख लो कि इस चीज़ को बनाने में मुझे करीबन बारा घंटे से भी जादा टाइम लगा है अभी फाइनली अपनी बारी हो चुकी है इस वाले प्लेइन को लाँच करने की तो उसके लिए पहले मैं अपना रेंडर डिस्टेंस सोड़ा सा इंक्रीज कर लेता हूँ तो चलो गाइस अपना जो रेंडर डिस्टेंस है उसको मैंने 15 कर लिया है लेट्स को इतना बहुत है और फाइनली अभी जल्दी से मैं इसको लाँच कर देता हूँ अब देखो यार मेरे को नहीं बहुत जादा डर लग रहा है मैंने इसको ट्राइल नहीं लिया है पहले इसका मतलब मैंने सारी सारी मशीन ने अभी जस्ट जोड़ी है कुछ दिर पहले ही और मेरे पास अभी बिल्कुल टाइम नहीं था इसको टेस्ट करने का तो अगर यहां पे एक भी मशीन खराब निकलती है यहां फिर उसके अंदर कोई भी गलिच हो जाता है तो हमारा आदा पार्ट आगे चला जाएगा आदा पार्ट वहीं रख जाएगा और यह पूरी पूरी मशीन अपनी ब्रेक हो जाएगी और इतनी जो हमने मेहनत की है 14 गंटेगी वो सारी सारी खाता हो जाएगी तो हाँ चलो भगवान का नाम लेती है 3, 2, 1 लेट्स को ओके लेट्स को मैंने एक काम करता हूँ नीचे खूट जाता हूँ फाइस सहाब फाइनली गाइस हमारा जो एरो ब्लेन है वो उड़ रहा है फाइनली गाइस इतना बड़ा एरो ब्लेन उबर ऊड़ रहा है मतलब इतना बड़ा जाइन्ट मशीन खुद बाखुद आगे चल रही है अब बस आगे कोई पहाड ना है बागे तो कोई टेंशन है नहीं लिटरली भाइस साब भी इतना जादा पाउरफुल है कि मेरी पूरा का पूरा पीसी लैक कर रहा है मतलब इसके अंदर मैंने इतनी सारी मोटर्स लगाई है न मतलब आप देख भी पा रहे हो यहाँ पे कुछ-कुछ चीज़ ब्रेक हो चुकी है बट चलो कोई नहीं तरह चलता है और अंदर आप सभी लोग देख पा रहे हो काफी सारी मशीनें लगी हुई है और यार मुझे सही में बिश्वास नहीं हो रहा कि अपना प्लेन यहाँ पे चल रहा है खर आगे का जो पॉर्शन है ना मनलब अपने प्लेन का जो आगे का हिस्ता है वो थोड़ा सा अंदर जा चुका है अब उसका रीजन मुझे नहीं पता है में भी शायद से वहाँ पे कोई ग्लिच हो गया होगा बर्ट इतना ग्लिच चलता है जो चलो गाईस अगर आपको आजको ली विडू कुद पसंद आई है Tiny weड़ पसंद आई है PV साथ आया है चोके हमने वरकिंग बनाया माइनड़ी प्लेट के लीक कर देना और अगर आप चैनल पे नए तो चैनल को जाके सब्सक्राइब कर देना मैं बेलूँगा आपसे ऐसी किसी और अमेजिंग वीडियो के अंदर तब तक के लिए गुड़ बाई